Welcome back दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल विराट भाई प्रेडिक्शन में। मैं हूं आपका दोस्त विराट, आप देख रहे हैं विराट भाई प्रेडिक्शन। आज हम बात करेंगे मैच नंबर ग्यारह की बिग बैश लीग दो हज़ार बाईस तेईस के, जो खेला जाएगा Sydney Sixer versus Hobart Hurricane के बीच में। MATCH PREVIEW करेंगे, PITCH REPORT आपको देंगे, प्रीवियस रिकॉर्ड्स के बारे में आपको बताएंगे, विनिंग प्रेडिक्शन आपको देंगे और आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप इस मैच के अंदर एक अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, या जो पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन के बेल आइकन को ऑन कर लें, जिससे डेली बेस पे अपलोड होने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ शेयर कीजिएगा। Nine seven double one six five nine five four nine ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है, जिस पे हम प्रॉपर हर मैच की अपडेट देते हैं, प्रॉपर एंट्री के साथ वर्क कराते हैं। अगर आप हमारे साथ काम करना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, आप लॉस में चल रहे हैं खुद से काम करके या किसी और के साथ काम करके और अपने लॉस को रिकवर करना चाहते हैं, एक अच्छा प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं nine seven double one six five nine five four nine पे। I P L, C P L, B B L, P S L, all kind of cricket matches की रिपोर्ट आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाती है। अब अगर आज के मैच पे नज़र डालें तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सिडनी सिक्सर की प्लेइंग इलेवन की। तो लास्ट मैच जो सिडनी सिक्सर खेली थी उसमें जो उनकी प्लेइंग इलेवन थी वो थी Josh Philippe, Kurtis Patterson, James Vince, Moises Henriques, Jordan Sills, Dan Christian, Hayden Kerr, Sean Abbott, Jackson Bird, Naveen ul Haq और नवीद। ये प्रॉपर इलेवन थी। अगर हम बात करें बैटिंग की तो बैटिंग इनके पास काफ़ी अच्छी है, डेप्थ तक है, लेकिन अगर बात करें इनफॉर्म बैटर की तो पिछले मैचेस में कुछ अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया है इनका टॉप ऑर्डर, यानी कि जॉस फिलिपे भी फ्लॉप रहे हैं, कुर्टिस पैटरसन फ्लॉप रहे हैं, जेम्स विंस फ्लॉप रहे हैं और साथ ही साथ जो कैप्टन मोसेस एनकरेज हैं वो भी फ्लॉप रहे हैं। रन कहाँ से आए हैं? रन आए हैं जॉर्डन सिल्क की साइड से, हेडन केर की साइड से, इनकी साइड से आपको रन देखने को मिले हैं और ये वन साइडेड अपने दोनों मुकाबले हारी है। तो अगर हम की प्लेयर की बात करें तो इस मैच के अंदर जो की प्लेयर्स रह सकते हैं वो जेम्स विंस रह सकते हैं। जेम्स विंस की साइड से आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, जॉर्डन सिल्क की साइड से आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी और कैप्टन मोसेस एनकरेज के बल्ले से भी आपको रन दिखेंगे। बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में नवीद नवीद के साथ साथ जैक्सन वर्ड और नवीन उल हक की साइड से अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी। बात करें हॉवर्ड की तो हॉवर्ड अपने दो मुकाबले खेली है और दोनों मुकाबले अपने जीत के आई है, अच्छे रन किए हैं। अब इनके की प्लेयर्स की बात करें या इनफॉर्म बैट्समैन की बात करें तो डी आर सी शॉर्ट ने पिछले मैच में तेईस चौबीस रन की पारी खेली थी। मैथ्यू वेड ने फिफ्टी किया था, काफ़ी अच्छा किया था। बेन मैकडरमॉट पिछले दो मैचों में फ्लॉप हुए हैं, तीसरे मैच में हंड्रेड परसेंट रन निकलेंगे इनके बल्ले से। टिम डेविड अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, दोनों ही मैचेस में रन बनाते हुए आए हैं। इसके अलावा शादाब खान बीस पच्चीस रन का कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। आसिफ अली बिल्कुल फ्लॉप बैट्समैन जा रहे हैं, जिम्मी नीसम भी कुछ खास नहीं कर रहे हैं। तो देखा जाए तो इनकी जो बैटिंग है, इनकी बैटिंग मोस्टली जो डिपेंड करती है टॉप फाइव बैट्समैन पर डिपेंड करती है, जिसमें से बेन मैकडरमॉट ने फिलहाल कुछ किया नहीं है, लेकिन अच्छे बैट्समैन हैं और ये लंबे टाइम तक फ्लॉप नहीं रहते हैं।
तो ये पांच टॉप ऑर्डर पे ही हॉवर्ट की बैटिंग डिपेंड करेगी। हो सकता है आसिफ अली की जगह किसी और को रिप्लेस किया जाए, कैलब जोएल को लाया जाए या फिर किसी और को लाया जाए। बॉलिंग की बात करें तो पैट्रिक डोली बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, न्यूजीलैंड के स्पिनर हैं, बेहतरीन बॉलिंग कर रहे हैं। साथ ही साथ नाथन एलिस के साइड से अच्छी बॉलिंग देखने को मिल रही है। बाकी रेली मेरेडिथ जो है काफ़ी महंगे साबित हो रहे हैं और जियो पेरिस भी महंगे साबित हो रहे हैं। शादाब खान की साइड से अच्छी बॉलिंग नजर आ रही है। अब इनके की प्लेयर की बात करें तो कल के मैच में जो की प्लेयर रह सकते हैं मैकडरमॉट, टिम डेविड और शादाब खान रह सकते हैं बैटिंग की साइड से। बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में भी आप शादाब खान को लेकर चलिए, पैट्रिक डूली और नाथन एलिस इनके की प्लेयर रह सकते हैं। अब बात करें हम <clears throat> PITCH REPORT की, तो ये जो मैच खेला जाएगा ये खेला जाएगा सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में, जो सिडनी का होम ग्राउंड कहलाता है। और यहाँ पर थोड़े से पच्चीस परसेंट बारिश के चांस हो सकते हैं, लेकिन ये चौबीस घंटे पहले का वेदर है तो कल तक वेदर बढ़ भी सकता है ये चांसेस, और जीरो भी हो सकते हैं। बात करें ग्राउंड पे तो ग्राउंड पे टोटल पचास मैचेस खेले गए हैं, जिसपे विनिंग परसेंटेज जो रहता है वो सेकंड बैट का पचास परसेंट रहता है और फर्स्ट बैट का अड़तालीस परसेंट रहता है। एक दो मैचेस टाई रहे होंगे तो इस वजह से सिर्फ दो परसेंट का डिफरेंस निकल के आ रहा है, तो ये कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, यानी कि यहाँ पे पहले बैटिंग करना या बाद में बैटिंग करना कुछ मैटर नहीं करता है। बात करें लास्ट दस मुकाबलों की, तो लास्ट दस मुकाबलों में चौरासी विकेट पेसर्स ने लिए हैं, चौवालीस विकेट स्पिनर ने लिए हैं। तो यहाँ पर पेसर्स को ज़्यादा हेल्प मिलती है सिडनी के ग्राउंड पे, पेसर्स यानी कि जो फास्ट बॉलर होते हैं उनको मदद ज़्यादा मिलती है विकेट लेने पे। अब बात करें हम टोटल <clears throat> मुकाबलों की, तो टोटल उनचास मुकाबले इस ग्राउंड पे बी बी एल के खेले गए हैं, जिसमें बाईस मुकाबले फर्स्ट बैट जीती है और छब्बीस मुकाबले सेकंड बैट जीती है। तो सिर्फ चार मैचों का डिफरेंस है और एक मैच जो है यहाँ पे टाई रहा है, कोई बड़ा अंतर नहीं है फर्स्ट और सेकंड बैट का। एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ अट्ठावन जो है यहाँ का एवरेज स्कोर है, यानी कि एक सौ अट्ठावन से एक सौ पचहत्तर के आसपास का स्कोर जो है यहाँ पे देखने को मिल जाता है मैचेस के अंदर। दो सौ तेरह हाईएस्ट स्कोर सिडनी सिक्सर ने बनाया है और लोएस्ट स्कोर इकसठ रन है जो कि मेलबर्न स्टार का है। <clears throat> Scoring pattern की बात करें तो स्कोरिंग पैटर्न में आपको एक सौ पचास से नीचे का स्कोर उन्नीस बार इस ग्राउंड पर लगा है और एक सौ पचास से एक सौ सत्तर का स्कोर ये इलेवन टाइम है, ये इलेवन टाइम जो है एक सौ पचास से एक सौ सत्तर लगा है और एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे भी ग्यारह बार लगा है, यानी कि कह सकते हैं कि एक सौ पचास से एक सौ नब्बे के बीच में टोटल बाईस बार स्कोर बना है और एक सौ नब्बे से ऊपर आठ बार स्कोर गया है। तो मैक्सिमम स्कोर जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, मतलब एवरेज स्कोर जो ज़्यादातर देखने को मिलता है वो ऐसे मान के चलिए कि एक सौ साठ टू एक सौ सत्तर के बीच का ज़्यादातर स्कोर देखने को मिलता है। अब बात करें हेड टू हेड मुकाबलों की, तो दोनों ही टीमें पंद्रह बार आमने सामने एक दूसरे के आई हैं, जिसमें से नौ बार हॉवर्ट ने मुकाबला जीता है और छः बार सिक्सर ने मुकाबला जीता है, यानी कि सिक्सर हॉवर्ट के सामने हम प्रीवियस मुकाबलों में देखा जाए तो कहीं ना कहीं वीक नज़र आती है। अब बात करें <clears throat> average score की, तो एवरेज स्कोर हॉवर्ट का एक सौ बासठ रहता है और सिक्सर का एक सौ अड़तालीस रहता है एक दूसरे के आमने सामने। फर्स्ट बैट करते हुए हॉवर्ट सात बार मुकाबले जीती है और सेकंड बैट करते हुए हॉवर्ट दो बार मुकाबले जीती है सिक्सर के सामने। वहीं सिक्सर की बात करें तो सिक्सर फर्स्ट बैट करते हुए चार बार और सेकंड बैट करते हुए दो बार मुकाबले जीती है। लास्ट के अगर हम पाँच मुकाबलों की बात करें लास्ट के पाँच मुकाबलों की बात करें तो लास्ट के पाँच मुकाबलों में तीन हॉबर्ट ने जीते हैं, एक सिक्सर ने जीता है और एक मुकाबला ये इनका टाई रहा था। तो टोटल लास्ट पाँच मुकाबलों में तीन बार हॉबर्ट ने बाजी मारी है, एक मुकाबला टाई रहा है और एक मुकाबला सिडनी सिक्सर जीती है। अब बात कर लेते हैं हम आगे बढ़ के प्रीवियस रिकॉर्ड्स की, यानी कि दोनों ही टीमें जो अपने दस दस मुकाबले खेली हैं उनमें क्या पोजीशन है। तो दोनों ही टीमें जो अपने लास्ट दस दस मुकाबले खेली हैं उनमें से दोनों ही टीमें अपने चार चार मुकाबले जीत के आई हैं, फोर्टी परसेंट विनिंग परसेंटेज है। एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ अड़तालीस का एवरेज स्कोर रहता है सिडनी सिक्सर का। हाईएस्ट स्कोर एक सौ सत्तानवे बनाया है, लोवेस्ट स्कोर बानवे सिडनी सिक्सर ने बनाया है। हॉबर्ट की बात करें, हॉबर्ट का एक सौ पचपन रन का एवरेज स्कोर है, एक सौ बयासी हाईएस्ट स्कोर है, एक सौ छब्बीस लोवेस्ट स्कोर है। अब इस ग्राउंड की बात करें तो इस ग्राउंड पर सिडनी सिक्सर लास्ट के जो दस मैच खेली है उसमें से नौ मुकाबले सिडनी सिक्सर ने अपने नाम किए हैं, क्योंकि उनका होम ग्राउंड है, उन पर उनको हेल्प मिलती है। हॉबर्ट हरिकेन यहाँ पर छः मुकाबले खेले है जिसमें से तीन मुकाबले जीता है और तीन मुकाबले हारा है, फिफ्टी परसेंट की इनकी विनिंग परसेंटेज है। एवरेज स्कोर की बात करें तो वन सिक्सटी वन नजर आता है सिडनी सिक्सर का, वन सिक्सटी सेवन नजर आता है हॉबर्ट का, यानी कि हॉबर्ट को भी ये ग्राउंड पसंद आता है। हाईएस्ट की बात करें तो दोनों ही टीमों का दो सौ तेरह दो सौ तेरह हाईएस्ट स्कोर है और लोएस्ट की बात करें तो एक सौ छह सिडनी सिक्सर का नजर आता है और इक्यानवे रन जो है हॉबर्ट हरिकेन का नजर आता है। अब अगर बात करें हम विनिंग प्रेडिक्शन की तो देखिए ये जो मुकाबला है, देखा जाए टीम की फॉर्म्स को देख के या फिर आ, दो हज़ार बाईस का जो ये एडिशन चल रहा है इसको देख के तो हॉबर्ट कहीं ना कहीं आगे नजर आती है, लेकिन सिडनी सिक्सर चैंपियन टीम रही है और सिर्फ दो मैच हार जाने से उसकी चैंपियनशिप खत्म नहीं हो जाती है और अपने ग्राउंड पर सिडनी सिक्सर हमेशा अच्छा परफॉर्म करती है। तो नॉर्मली ये मुकाबला फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जाता है दोनों टीमों के साथ, लेकिन कहीं ना कहीं ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा सिडनी सिक्सर को। तो कह सकते हैं कि सिडनी सिक्सर इस मुकाबलों को जीतने की प्रबल दावेदार रहेगी हॉबर्ट के सामने। लेकिन फाइनल प्रेडिक्शन फिर से आपको रिपीट कर रहा हूँ, फाइनल प्रेडिक्शन आपको मिलेगी nine seven double one six five nine five four nine पे कॉन्टैक्ट कीजिए, जुड़ जाइए। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पे जाके आप हमारा रेगुलर काम चेक कर सकते हैं कि किस लेवल का हम काम कराते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पूरा वीडियो भी देख चुके हैं, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए।